Hello student, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel BscBiowallah. तो आपको बच्चों आज हम जो आपका पेस्ट एंड ये कंट्रोल है उसमें हम आज पढ़ेंगे sugarcane leafhoppers के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे बच्चों? Sugarcane Laafhopper के बारे में। तो जिस sugarcane Laafhopper के बारे में हम लोग पढ़ेंगे उसका नाम है पायरिला। उसका जो जीनस हम लोग पढ़ेंगे उसके उसका नाम है पायरिला। तो देखते हैं ये sugarcane Laafhopper, इसका पहला पहले इसका हम लोग देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन, ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, और फिर इसका थोड़ा सा हम लोग आइडेंटिफिकेशन देखेंगे, और उसके बाद then after हम देखेंगे लाइफ साइकिल। जैसा कि हमने गंधी बग पढ़ा था, जो जो फॉलो किया था हमने मेथड, वही वही मेथड हम लोग इसके बारे में भी फॉलो करेंगे। फिर लाइफ साइकिल पढ़ने के बाद हम लोग इसका वो देखेंगे नेचर ऑफ डैमेज, फिर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। यही आपको पढ़ना है। आपके तो दो ही टॉपिक दिया होता है खाली, life cycle and prevention and control. मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको बता रही हूँ, ओके। तो देखिए बच्चा, आप लोग डाल दीजिए sugarcane Laafhopper. इसका पहले देखिए क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन देखिए इसका क्या है, किंगडम एनिमेलिया और फाइलम आर्थ्रोपोडा। ये इंसेक्टा का मेंबर है तो आर्थ्रोपोडा का मेंबर होगा ही फाइलम का। क्लास है इंसेक्टा। इसका आर्डर है क्या है, आर्डर इसका हेमिप्टेरा। इसका आर्डर क्या है, हेमिप्टेरा। जो मैंने गंधी बग पढ़ाया था वो भी हेमिप्टेरा का था, ठीक है। और फैमिली क्या है, लोफोफिडेई। फैमिली क्या है, लोफोफिडी, ठीक है। और जीनस है पायरिला, ठीक है। इसका जीनस का क्या नाम, जिस जीनस के बारे में हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे उसका नाम है पायरिला। तो सबसे पहले आप लोग देखिए इनका डिस्ट्रीब्यूशन, इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। तो Pyrilla commonly known as sugarcane leaf hopper. इसको क्या बोलते हैं, sugarcane leaf, sugarcane plant hopper या फिर sugarcane Laafhopper, ठीक है। आपके सिलेबस में दिया है sugarcane Laafhopper. इसका जो जीनस हम लोग पढ़ रहे हैं पायरिला परपुसिला, ठीक है। तो पायरिला परपुसिला है, इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलते हैं, sugarcane plant hopper, sugarcane plant hopper है। इज मेनली फाउंड इन, ये मेनली कहाँ पाया जाता है, एशियन कंट्रीज में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है, एशियन कंट्रीज में। तो आपको इसका डिस्ट्रीब्यूशन हेडिंग डाल के आप क्या लिखना है, शुगर केन ये जो लीफ हॉपर है या फिर पायरिला है, ये मेनली एशियन कंट्रीज में पाया जाता है। आपको ये लाइक जो है ये एग्जाम्पल मत लिखिए, ठीक है, मत लिखिएगा, ठीक है। तो हम आपको बता दें जानकारी के लिए, अगर आपको लिखना होगा तो आप इसे को समअप कर दीजिएगा, इस आर्ट में कर दीजिएगा, ठीक है। जैसा कि क्वेश्चन पेपर में पूछा जाएगा, अगर लॉन्ग में पूछा जाएगा तो लॉन्ग में अच्छे से करिएगा, शॉर्ट में पूछा जाएगा तो इसको हटा दीजिएगा। तो ये कहाँ का एशियन कंट्री है, जो कि क्या क्या है, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है, बर्मा है, कंबोडिया है, इंडियन इन, इंडिया है, इंडोनेशिया है, और क्या है, नेपाल है, पाकिस्तान है, South China, Sri Lanka, Thailand and Vietnam. इतने कंट्री एशियन कंट्री है। द ओरिजिनल होस्ट, जो ये ओरिजिनल होस्ट है आप Pyrilla perpusilla is not known but it have been recorded feeding and reproducing on a wide range species of Gramineae. ये किस पे किस पे किसको किसको इन्फेक्ट करते हैं, ये ग्रामिनी फैमिली के मेंबर को इन्फेक्ट करेंगे या फिर लेगुमिनेसी को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं और मोरेसी को भी। लेगुमिनेसी वाले में पी वगैरह आएगी, मोरेसी में जानते हैं इसमें वो आएगा फाइकस वगैरह, बरगद वगैरह या पीपल, तो इनको भी ये इन्फेक्ट कर सकते हैं। लेकिन देखिए ग्रामिनी क्या है, ग्रामिनी में ही शुगर, ये है शुगर केन, ठीक है। तो इस, इस फैमिली के मेंबर को ये और इन्फेक्ट कर सकता है। तो पहले हम लोग आइडेंटिफिकेशन इसका देखेंगे। आइडेंटिफिकेशन इसका हम लोग कैसे कर सकते हैं, आइडेंटिफिकेशन मतलब कैसे करेंगे, भैया गंधी बग तो नहीं है या फिर sugarcane लीफ हॉपर है। तो जो इनका एडल्ट है, adult Pyrilla purpusula is a pale tawny yellow, ये पेल टॉनी येलो कलर का होता है, ठीक। सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट, इनकी बॉडी सॉफ्ट होगी, देखिए सॉफ्ट बॉडी दिख रही है इनकी, इनकी बॉडी सॉफ्ट है। इसमें हेड होगा approximate, prominently drawn forward to from a snout. इनका हेड देख रहे हैं, फॉरवर्ड होकर स्नाउट बनाया ना, ये स्नाउट बन गया सूंड की तरह। Wings of male is six to eighteen, eighteen millimetre and जो फीमेल का है वो 19 से 21 मिलीमीटर का होगा। इनका जो ये विंग है, यहाँ पे ये विंग्स, ये यहाँ से स्पॉन काट दीजिएगा। Wings of male is six to eight millimetre and female का क्या है, सिक्सटीन टू एटीन मिलीमीटर इनका है और इनका क्या है 19 से 21 सेंटीमीटर। तो फीमेल का विंग्स बड़ा होगा। ओके, देखिए ये देखा विंग स्पॉन, विंग स्पॉन बताया गया है, ठीक। तो ये मेल का 16 टू 18 मिलीमीटर होगा और फीमेल का 19 टू 21 मिलीमीटर का होगा। Female have chitinaous thread called anal pads. Female के पास होगा anal pad arrange as bundle on terminal segment. जो इनका लास्ट सेगमेंट होगा, ये तो विंग से मान लीजिए ढका है, लास्ट सेगमेंट के इनके पास क्या होगा, देखिए ये होगा एनल पैड होगा, एनल पैड होगा जो कि इनके लास्ट सेगमेंट पे, टर्मिनल सेगमेंट पे ऐसे एनल पैड होगा, ठीक है। The fore wing are semi opaque in nature, जो इनका फोर विंग है वो सेमी ओपैक होगा, अर्ध ओपैक मतलब वो आर पार नहीं दिखेगा, थोड़ा बहुत दिखेगा, सेमी ओपैक उसे बोलेंगे। With yellow brown in colour, wing थोड़ा बहुत दिखता है आर पार उसके, और येलो या ब्राउन, येलो से ब्राउन कलर का ये हो सकता है। द फोर विंग, इनका जो फोर विंग है are lightly covered with minute black spot. इनका फोर विंग है, जो आगे का विंग है वो उस पर ब्लैक ब्लैक ऐसा ही स्पॉट पाए जाएँगे। मान लीजिए अगर इनका ये ये होगा ना, ये होगा, और जो इनका ऐसे विंग होगा, फोर विंग होगा ना, उस पर ब्लैक तो मैंने बना ही दिया, ऐसे रेड से मान लीजिए दिखा दे, उस पर ब्लैक ब्लैक ऐसे ऐसे स्पॉट होगा, ठीक। ऐसे ये भी होगा, और इस पर मैं सही दिखा दे रही हूँ, इस पर मान लीजिए ऐसे ब्लैक ब्लैक स्पॉट होगा, ठीक।
Both adult and nymphs are very active and suck sap from the leaves of sugarcane. इनका एडल्ट और निम्फ दोनों एक्टिव होते हैं, ठीक। वो लीफ से उसका जूस सक करते हैं, सैप सेक करते हैं, ठीक है। ऑन द स्लाइटेस्ट डिस्टर्बेंस, इनको अगर थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दिया जाए, they jump from the leaf to leaf, एक दूसरे, एक लीफ से दूसरे लीफ पर ये जंप कर सकते हैं। अगर इनको थोड़ा सा आप डिस्टर्ब करते हैं, मतलब शुगर केन के प्लांट को हिला देते हैं, तो एक लीफ से दूसरे लीफ पर जंप कर जाते हैं, ठीक। अब देखिए इसका life cycle, life cycle of Pyrilla perpusilla, ये ओ आर आर लिखा है, इसको आप करिए। Life cycle of Pyrilla perpusilla, तो इसका लाइफ साइकिल देखिए, एक एग फीमेल क्या देगी, egg. Female lays egg on the lower surface, जो लीफ का लोअर सरफेस होगा उस पर ये एग देगी। वो गंदी बग क्या है, डार्सल सरफेस पे दे रहा था, अपर सरफेस पे, ये लोअर सरफेस पे। Sandy and concealed side of the leaf near the midrib, ये भी मिड रिब के चारों तरफ ऐसे लीफ को एक देगी और उसको कंसील्ड कर देगी। इनका भी लेग एक क्लस्टर में होगा पच्चीस, तीस से चालीस, उनका तीस से पच्चीस से तीस था, इनका तीस से चालीस एक क्लस्टर में होगा। और ये लगभग चार से पाँच रो में होते हैं, मिड रिब के चारों तरफ चार से पाँच रो में इनका ये एक होगा, ठीक। They are covered with pale waxy material, इनको भी कवर करने के लिए, जो एक को कवर करने के लिए वैक्सी मटेरियल होता है। यहाँ पे देखिए एक को दिखाया गया है, लीफ पे ये एग है ना, एक को वैक्सी मटेरियल से कवर कर दिया जाएगा है। एक आर ओवल शेप, इनका एक ओवल शेप में होता है, pale whitish to brownish bluish colour, सफेद से ब्लू कलर का ये होता है, ब्लू ग्रीन। वेन लेड, जब लेड, जब ये अंडा तुरंत तुरंत लेड करती है तब ये इसका कलर होता है, और फिर बाद में ये ब्राउन कलर का हो जाता है। हैचिंग जब हो जाएगी, इस बिचू जब हैचिंग होने वाली होती है एग में, जैसे जब एग से यहाँ निम्फ निकलने वाला होता है तब ये लगभग ब्राउन कलर का हो जाता है। A female lay lays 600 to 800 eggs in her life time, एक फीमेल अपने लाइफ टाइम में 600 से 800 अंडे दे सकती है। यहाँ पे देखिए, उसके बाद जब एक से क्या निकलेगा, निम्फ। यहाँ पे लाइफ साइकिल हमने दिखाया है, एक से एक में जब हैचिंग होगा तो यहाँ से निम्फ निकलेगा। इसका निम्फ देखिए दिखाया गया है, और निम्फ भी इसका एक्टिव होगा, लीफ के जूस को सक करेगा, सैप को सक करेगा। और निम्फ में डिफरेंट स्टेज आप इसका निम्फ होगा, निम्फ कन्वर्ट हो जाएगा एडल्ट, ठीक। तो निम्फ इसका देखिए, Nymph passes through five nymphal star stage, nymph के निम्फ जो है इनका फाइव निम्फल स्टार स्टेज होगा टू रीच एडल्ट। जो एक से एक से एडल्ट में कन्वर्ट होने के लिए इनके पास निम्फ स्टेज आएगी, उस निम्फ स्टेज में इनका पांच निम्फल स्टेज है, ठीक है, पांच निम्फल स्टार स्टेज है। The following table gives information about the feature of instar nymph. इनके जो इंस्टा इंस्टार लिम्फ है, निम्फ है, इनके बारे में हमने एक टेबल बनाया। देखिए जो फर्स्ट स्टार निम्फ है, पहला जो इनका निम्फ है, उनकी बॉडी साइज देखिए लेंथ है, और एल मतलब लेंथ और बी मतलब ब्रेथ, ब्रेथ मतलब चौड़ाई और ये लेंथ। तो इनकी लेंथ कितनी है 1.5 मिलीमीटर और चौड़ाई कितनी है 0.5 मिलीमीटर।
बॉडी साइज कितनी है इसकी, इससे जो फर्स्ट इंस्टार निम्फ है ये लगभग 1.5 मिलीमीटर और इसकी ब्रेथ कितनी है 1.6 मिलीमीटर। और जो सेकेंड स्टार निम्फ है इसका जो लेंथ है ये 2.1 मिलीमीटर का है और जो चौड़ाई है 0.9 मिलीमीटर का है। थर्ड स्टार निम्फ है उसका लेंथ कितना है 2.5 मिलीमीटर और ब्रेथ क्या है 1.5 मिलीमीटर। तो देखेंगे, और जो इनका थर्ड फोर्थ है वो क्या है 3.3 मिलीमीटर एंड 1.6 मिलीमीटर। और ये जो लास्ट वाला है वो है 4.9 मिलीमीटर और इनका ब्रेथ है 2.3 मिलीमीटर। तो सबसे लार्जेस्ट बॉडी साइज इनकी होगी और सबसे चौड़ी भी बॉडी साइज जो फिफ्थ वाला है उसकी होगी। ठीक, नेक्स्ट देखिए इनका बॉडी कलर, जो फर्स्ट इंस्टार निम्फ है उसका greenish body colour, green colour का होगा और ये pale white to brown colour, pale मतलब येलो टाइप होता है, येलो टू ब्राउन कलर होता है। और ये पेल ब्राउन, ये भी पेल ब्राउन होता है। थर्ड इंस्टार की बात होगी। ये फोर्थ इंस्टार इनका डार्क ब्राउन का होता है, ये डार्क ब्राउन है। और जो फिफ्थ इंस्टार लार्वा है पेल टू डार्क ब्राउन, ये डार्क ब्राउन है। ठीक है, और देखिए इनकी आई के बारे में देखिए, इनकी आई कैसी होती है, जो फर्स्ट स्टार है इनकी आई रेड कलर की होती है। इनकी आई क्या है, व्हाइट या and translucent with black spot. इनके आईज पे ब्लैक स्पॉट होंगे और ट्रांसलूसेंट होंगे ना। ग्रे, इनका ग्रे ग्रीन होगा, इनका आई क्या होगा, ग्रे ग्रीन कलर का होगा। और ये वाटरी ग्रीन, इनकी आई कैसी होगी, वाटरी ग्रीन की तरह, और इनका वाटर ग्रीन। ठीक, अब देखते हैं इनका ड्यूरेशन, ये कितने दिन तक रहते हैं। जैसे एक से हैच हुआ फर्स्ट इंस्टार, फर्स्ट इंस्टार कितने दिन की इनकी लाइफ साइकिल है, कितने दिन तक ये जिंदा रहेंगे, तब वो सेकेंड इंस्टार में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये सेवन डे तक ये रहते हैं, फिर ये सेकेंड इंस्टार में कन्वर्ट होते हैं। एक से निम्फ में ये कन्वर्ट हुआ फर्स्ट इंस्टार ना, फर्स्ट इंस्टार लगभग सात दिन तक खाने पीने के बाद ये सेकेंड इंस्टार लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये जो सेकेंड इंस्टार लार्वा है पाँच दिन तक खाए पिए मौज मस्ती करेगा तो वो थर्ड इंस्टार लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा। इसकी भी लाइफ साइकिल पाँच दिन है। ओके, और इसकी देखिए जो फोर्थ इंस्टार है ये छः दिन जिंदा रहता, छः दिन, ये छः दिन में ये फिफ्थ इंस्टार में कन्वर्ट हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा हमको लग रहा है फिफ्थ इंस्टार का टाइमिंग है ये नाइन डेज तक रहता है। ठीक है, उसके बाद क्या करेगा ये इंस्टार जो लार्वा है वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग एडल्ट के बारे में। जस्ट आफ्टर मॉल्टिंग, उसमें मॉल्टिंग हो रहा है निम्फ में, तभी ना वो first instar, second instar, third instar, fourth instar, five star में चेंज हो रहा है। तो मॉल्टिंग जैसे ही खत्म होती है, the adult are white colour but later their body turns straw colour. पहले ये क्या होते हैं, एडल्ट वाइट कलर के होंगे, सफ़ेद दिखेंगे, बट कुछ टाइम बाद इनकी बॉडी का कलर स्ट्रा कलर की हो जाती है, भूसे के कलर का हो जाता है। आई टर्न पे, पेल ग्रीन, अभी देख रहे थे आप लोग आई कैसी कैसी थी, इनकी आई पेल ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो जाती है। हेड डेवलप इनटू स्नाउट, जो इनका स्नाउट था ये डेवलप्ड हो जाता है। With a black spot at their posterior end, इनके पोस्टीरियर एंड पे ब्लैक स्पॉट होगा। और the anterior area has numerous minute black spot, इनके इंटीरियर सरफेस पे ब्लैक ब्लैक स्पॉट पाए जाने लगेंगे। Female measure about ten millimetre length है और 2.5 मिलीमीटर ब्रीथ है इसका। फिम्प स्टार में देखा आपने कितना मिलीमीटर का था, ये लगभग 4.9 मिलीमीटर था, ये अब ग्रोथ करके लगभग 9 मिलीमीटर का कन्वर्ट हो जाता है। ठीक, यहाँ पे दिखा है फीमेल 10 मिलीमीटर का होगा और इसका जो ब्रीथ है वो 2.5 मिलीमीटर, मेल लगभग 8 मिलीमीटर, मेल फीमेल छोटा होगा, मतलब यहाँ पे सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म पाया जा रहा है। और जो इसका ब्रीथ है, चौड़ाई है 3.5 मिलीमीटर है। Adult female are ready to mate two two days after emergence. जब निम्फ से एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, कन्वर्ट होने के दो दिन के बाद ही फीमेल रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन करने के लिए रेडी हो जाती है ना। फाइव निम्बल स्टार स्टार से निकलने के दो ही दिन बाद लगभग सातवें दिन ये रिप्रोडक्शन करने के लायक हो जाती है। Female lay eggs mainly during day, लगभग ये आप देखेंगे जनरली ये दिन के दौरान ही अंडा देती हैं, ठीक है, एग ले करती हैं। अब नेचर ऑफ डैमेज देखिए, ये नेचर ये कैसे डैमेज करते हैं। The damage to sugar cane is caused by both adult and nymph. इसमें डैमेज जैसे गंधी बग में था, एडल्ट और निम्फ दोनों उसको डिस्टर्ब करते थे, ऐसे ये भी डिस्ट्रॉय करते हैं शुगर केन के लीफ को, एडल्ट एंड निम्फ दोनों। Millions of adult and nymph of this parasite attack the field and suck the sap of leaf. अगर किसी फील्ड पे, किसी खेत में इसका अटैक होगा, समझिए शुगर केन की फसल क्रॉप गई। द इन्फेक्टेड, क्योंकि इनकी संख्या मिलियन मिलियन में होती है, एक मिलियन बराबर दस lakh, ten to power six. The infected leaves become pale and wilt wilted. जो इनका इन्फेक्टेड लीफ है जिसपे ये अटैक किया है पायरिला, ये पेल कलर या विल्टेड हो जाएगी, मतलब मुरझा जाएगी, क्योंकि उसमें सैप से या सखी कर लेंगे तो क्या करेगी, मुरझा जाएगी ना, पानी उसमें रहेगा नहीं। The honey dew excreted by the pest attract sooty mold which in interfere with the proper functioning of the leaves and render them unfit even for cattle consumption. ये क्या करेगा ना, ये क्या करता है, एक हनी ड्यू एक्सक्रीट करता है, वो वो क्या करता है, इनके सूटी माउल्ट को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। फिर वो इन दोनों इंटरफेयर कर लेते हैं ना, proper functioning of the leaves, leaf के फंक्शन को से इंटरफेयर कर लेते हैं। और क्या होता है, ये, ये क्या करता है, इसको कैटल के खाने के लिए अनफिट कर देता है ताकि कैटल ना खा पाए। The amount of juice content in the cane is not much affected but its sucrose content is reduce as 35%। ये क्या करता है, जो ये जूस सक करता है ना, इसमें शुगर कंटेंट घट जाता है, जो इनका सुक्रोज है वो घट जाएगा। While the glucose ratio में भी टेबल्ड, ग्लूकोज, ग्लूकोज रेशियो भी यहाँ पे कम हो जाएगा। In case of severe infection, यहाँ पे infestation, infestation the sugar recovery may fall up to 75% than the normal. Normal रूप से जो शुगर यहाँ पे 100% हो रहा है, मान लीजिए ना 100 कुंटल हो रहा है, तो क्या होगा, लगभग पच्चीस पचहत्तर कुंटल इसका डिस्ट्रॉय कर देगा ये सीवियर इन्फेक्शन में। और आपको कितने भी मिलेंगे, 25 कुंटल ही मिलेंगे, ठीक। तो हंड्रेड एक, हंड्रेड एकड़ का मान लीजिए फील्ड है, वो 75 एकड़ तक वो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ठीक है। तो सोच लीजिए कितना ये डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। तो नेचर ऑफ डैमेज आपने देखा लिया। अब देखिए आप लोग कंट्रोल मेथड, इनको आप कैसे कंट्रोल कर लेंगे। अब ये लाइफ साइकिल अपना कर चुके हैं पूरा ना, हमने देख लिया इनका, आप आइडेंटिफिकेशन भी देख लिया, नेचर ऑफ, वो नेचर ऑफ क्या दिखा हमने, नेचर ऑफ डैमेज। अब देखते हैं हम लोग कंट्रोल मेथड। पहले देखिए इसमें है मैकेनिकल कंट्रोल। मैकेनिकल रूप से हम लोग बिना किसी केमिकल या बायोलॉजिकल एजेंट के यूज किए बिना ही मैकेनिकली हम लोग कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। Burning of all trash after harvesting of sugar cane crop of in an infected field. किसी इन्फेक्टेड फील्ड में जो जितने भी शुगर केन है उनकी हार्वेस्टिंग कटाई हो जाने के बाद सारे को आप जला दीजिए, ठीक है, उसी फील्ड में जला दीजिए। Removal of leaves bearing a cluster. आप अगर देख रहे हैं शुगर केन लीफ पे ये अपना एक ऐसे ग्लूट करे है, तो आप क्या करिए उस लीफ को तोड़ के यहाँ से वहाँ से उसको हटा दीजिए। October planted crop during March April. Removal of leaf bearing cloth एक cluster in October planted crop during March April. ये मार्च अप्रैल में आप उस टाइम ये कर दीजिए, जो अक्टूबर का क्रॉप है मार्च अप्रैल में जब ये है उस पर, तो इसको आप यहाँ से हटा दीजिए। Uprooting and destruction of seriously infected plant. जो सीरियसली इन्फेक्टेड प्लांट है आप उसको जला दीजिए, डिस्ट्रॉय कर दीजिए। मैकेनिकल मेथड में देखिए, यहाँ सॉरी केमिकल मेथड में केमिकल का छिड़काव किया जाएगा, तो हमको क्या क्या छिड़कना है, dusting the infected crop with ten percent B S C. आप दस परसेंट बी एस सी ले लीजिए, दस परसेंट मतलब नाइन्टी एम एल वाटर है, दस परसेंट दस एम एल बी एस सी होगा। टेन परसेंट टोक्साफेन होगा, वही टेन परसेंट टोक्साफेन या फिर छिड़क दीजिए आप। And ten percent carbaryl O R R five percent malathion at hashtag है ट्वेंटी टू टेन की जो के जी पर हेक्टेयर, इतना आप एक हेक्टेयर में इतना लगभग छिड़क दीजिए इन लोग को मिला के। ओके, स्प्रेइंग द इनहेड्रिन, या फिर आप इनहेड्रिन का स्प्रेइंग कर दीजिए, इंडोसल्फान, थ्रियोथाइनोन, फास्फामिडोन या फिर मैलाथियन या फिर फार्माथियान को आप लोग 0.5 टू वन, वन के जी पर हेक्टेयर में छिड़काव कर दीजिए इसके छिड़कने वाली मशीन से। इसको डस्टिंग करना है आपको ना, डस्टिंग करना है मतलब लिए कि जैसे आप लोग डस्ट नहीं करते किसी मिट्टी में या फिर राख, राख नहीं होती उसमें मिला के आप डस्टिंग कर दीजिए। उसमें रहेगा टेन परसेंट बी एस सी रहेगा, टेन परसेंट टेक्साफेन होगा, टेन परसेंट कार्बोलिल, कार्बोरिल, फाइव परसेंट मैलाथियन, इनको लेके पर हेक्टेयर में वो बीस से चालीस किलो आप छिड़क दीजिए। और नेक्स्ट इनका कंट्रोल है बायोलॉजिकल कंट्रोल। बायोलॉजिकल कंट्रोल में किसी न किसी पेस्ट को हम वहाँ पे इंट्रोड्यूस कर देंगे ताकि इसको खा जाए, ठीक है। इंट्रोड्यूसिंग हाइपर पैरासाइट, इसके उप-, इसका पैरासाइट, ये पैरासाइट है, लीफ पे पैरासाइट है, तो पैरासाइट के ऊपर जो पैरासाइट होगा उसको हाइपर पैरासाइट होगा कहते हैं। तो कोई हाइपर पैरासाइट का इंट्रोड्यूस कर दीजिए जो इनके गंदी पायरिला को खा सके। तो इंट्रोड्यूसिंग हाइपर पैरासाइट्स टेट्रास्टाइकस पायरिली, टेट्रास्टाइरस स्टाइकस पायरिली या फिर आप ओइनोकार्टस स्पीसीज को parasite the egg of this pest, इस एक, एक, एक इस पेस्ट के एक को ये खा जाता है, जो ये है टेट्रास्टाइकस है या फिर ओइनो साइट, साइट्रस है ना, ये साइटस है। ये क्या करता है, जो ये पायरिला है इसके एक को खा जाता है, ठीक है, एक को खा जाएगा। और जो इनका निम्फ है, निम्फ को कौन खाता है, ये ड्राइनस, ड्राइ, ड्राइनस पायरली करके है ये पेस्ट, ये क्या करता है, इसके निम्फ को खा जाएगा। अगर ये निम्फ को खा जाएँगे तो उनका ग्रोथ नहीं होगा, एडल्ट में कन्वर्ट नहीं होंगे ना। स्यूडोग्नाथो, ग्नाथो टोपस पायरली जो है ये स्यूडो गोनाटोपस, जो स्यूडोगोनाटोपस बड़ा हार्ड हार्ड नाम है, स्यूडोगोनाटोपस पायरली है, ये क्या करता है, ये इस caterpillar of Epipyrops melanoleuca are predaceous on nymph and adult of leaf. ये क्या करता है, जो स्यूडोगोनाटोपस पायरली है या फिर कैटर, इसका, इसका इपीपायरोप्स का कैटरपिलर है ना, इसका लार्वा उसको बोलेंगे कैटरपिलर। ये, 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 ये इसको इसके निम्फ के पायरिला के निम्फ को और एडल्ट को, एडल्ट को खा सकता है, ठीक। तो दैट्स ऑल अबाउट आपका कंट्रोल है। फिर हमने ये लाइफ साइकिल पढ़ लिया ने और नेचर ऑफ डैमेज।
तो that's all about Pyrilla sugarcane leafhopper. Sugarcane leafhopper आपका खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं अगला आपका क्या है, उसको रोडेंट्स है शायद, उसको पढ़ेंगे। आपको कोई प्रॉब्लम है इसमें तो बताइए, एक बार आपको फिर से रिवाइज कर देते हैं। देखिए फाइलम क्या है, Arthropoda, class Insecta, order Hemiptera, family Lophopidae और जीनस पायरिला है। डिस्ट्रीब्यूशन इनका एशियन कंट्रीज में पाया जाता है, ठीक। और ये लगभग किसको कर, किसके ग्रो करते हैं, ग्रामिनी फैमिली पे, लेग्यूमिनोसी या फिर मोरेसी फैमिली का। इनका आइडेंटिफिकेशन है, देखते हैं आप, फीमेल जो मेल से बड़ा होगा और इसका ये विंग होगा और इनके टर्मिनल सेगमेंट पे जो पैड था उसका एनल पैड था ना, वो पाया जाता है, यही इनका है आइडेंटिफिकेशन। फिर लाइफ साइकिल में इनका एग है, एग लगभग छः सौ से एक आठ सौ एक, एक सीजन में देती है। ये एक लीफ पे एक बार में लगभग तीस से चालीस एग देती हैं ना। और एक, एक जब एक समय हैचिंग होंगी तो वो निम्फ निकलेगा, निम्फ में फाइव इंस्टार स्टेज है इसका। फिर निम्फ कुछ टाइम बाद एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा ना। एडल्ट में मेल और फीमेल हो जाएंगे। एडल्ट में क्या होगा, ये दोनों रिप्रोडक्शन करके फिर फीमेल एग ले दी करेगी। नेचर ऑफ डैमेज इनका देखें आप लोग, एडल्ट और निम्फ दोनों डैमेज कर रहे हैं, ठीक। क्रॉप को कंट्रोल मेथड में केमिकल कंट्रोल मेथड है, क्या करेंगे, जो इन्फेक्टेड शुगर केन क्रॉप है उसको जला दीजिए, ठीक। या फिर आप क्या करिए, जो इनकी लीव्स है जिस पे एग है उसको हटा दीजिए। केमिकल मेथड पे आप छिड़क ये डस्टिंग कर दीजिए, मतलब छिड़क दीजिए बेंजीन हेक्साक्लोराइड, टोक्साफेन, कार, कार्बेरिल या फिर मैलाथियन का। और इस या फिर स्प्रेइंग कर दीजिए या पानी मिला के छिड़क कर दीजिए इसको, एल्ड्रिन को, इंडोसल्फान, थ्रियोथाइनिन, फास्फामिडोन या फिर मैलाथिन या फिर फार्मोथियान। इसका 0.5 टू 1 के जी पर हेक्टेयर पे छिड़कना है आपको ना, पानी मिला के। फिर बायोलॉजिकल मेथड में आपको क्या करना है, इसके ऊपर पैरासाइट, जो इसको खाने वाला पैरासाइट है उसको छोड़ दीजिए, इसी को बोल रहे हैं पैरा, हाइपर पैरासाइट, ठीक है। तो that's all about sugarcane leafhopper Pyrilla. Okay बच्चा, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.